है लो एक हैं एक हैं यह जन्डरली तोर पर हम ऐसी बात करेंगे आज कि यह जो प्रक्टिकल बैसेश पर फॉलो होती है क्योंकि बिना डिजाइन इस्पेसिफिकेशन के आप यह सब वर्क नहीं कर सकते अगर आप एक इंजिनियर है ऐसे इंजिनियर अगर मैं बात करूं तो इन सभी चीजों के लिए डिजाइन होते हैं RCC के एडवांस RCC के उसके अनुसार आप काम करते हैं फिर आपके वर्क होते हैं लेकिन हम बात करेंगे आज जन्रल तोर पे अगर आप बनवा रहे हैं तो इस्टेर किस तरह से बना सकते हैं इसमें मैं थोड़ी सी बास्तू कि इनुसार भी बताऊंगा आप किस जगह से रख सकते हैं किस हिसाब से रख सकते हैं उसके साथ साथ मैं बताऊंगा कि सिंपल तोर पे आप कितना उठान रख सकते हैं और कितना पैर रखने का पायदान रख सकते हैं यानि कि राइज और ट्रेड आप कितना कितना रख सकते ह सिधे वीडियो में चलेंगे इससे पहले कि अगर आपने अभी तेख चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके विल आइकन फ्रेस कर लिजे क्योंकि ऐसे वीडियो इस चैनल पर आपको मिलते रहेंगे अब फ्रेंट सीधे चलते हम सबसे बेसिक पे कि अगर जैसे कि आप सीधिया बनवा रहें तो सबसे पहले मैं आपको एक बताना चाहूंगा कि सीधियां जो आपकी साउथ एंड वेस्ट के बीचो बीच होना चाहिए मैक्सिमम तोर पे ऐसा माना जाता है वास्तु सास्त्र के अनुसार आपकी जो सीधियां है यानि staircase ये clock wise घूमी होना चाहिए friends यानि कि आपकी clock wise होना चाहिए गड़ी की सुई की दिसा जो है उस अनुसार आपकी सीधियां घूमना चाहिए जिस से ये दोस नहीं होता दूसरी चीज आपकी सीधियां है उसके नीचे आपको ध्यान रखना चाहिए कि कौन सी चीजे और कौनसी नहीं बनाएं अब friends इसके बाद अब मेन आ जाते हैं हमकि जब सीड़ी आपने बना चुके हैं तो इसके बाद आपको कितना जो rise है और trade है यानि कि pair रखने का कितना बनाना है और जो उठान है वो कितना बनाना है rise और trade तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि आप जो पैर रखने का बनाएंगे वो फ्रेंड्स आपका लगबग 10 से 11 इंच होना चाहिए जिससे आपका जो फूट है वो असानी से उस पे पड़े और आप स्लिप ना हो और एक चीज इसमें कि टाइल्स कभी भी लगाते हैं तो टाइल्स हो सके तो बहुती रफ कॉलिटी की जो रहती है कॉलिटी से मेरा मतलब है जो मोजेक टाइप आती है जो एक्ट्यू प्रेशर वाली जो हम यूज करते हैं उस टाइप से होना चाहिए जिसमें आपके पेर स्लिप ना हो क्योंकि बारिस के दिनों में या फिर फ्लोर पे फर्स पे जैसे हम स्लिप हो जाते हैं उसी तरह से सीडियों पे होंगे तो जान माल के साथ साथ बहुत ज्यादा नुकसान हो सकता है तो यह चीज़ आप ध्यान इंच एंड सेवन टू सिक्स इंच यह आपका होना चाहिए इससे क्या होगा कि आपकी सीडियां जो है प्रक्टिकल विसेश पर हम बात कर रहे हैं कि आसानी से आप चड़ भी सकते हैं और इन चीजों का तो विसेश ध्यान रखें आप तो आपको प्रॉब्लम नहीं होगी फ्रेंड्स तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कि सेने टॉपिक के साथ तब तक के लिए थैंक यू